तो दोस्तों यहाँ पर आगे हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको एक वेबसाइट ओपन करना होगा, CIBIL dot com slash free score. जी हाँ दोस्तों, इस वेबसाइट को आपको ओपन करना होगा और इस वेबसाइट का लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, तो डायरेक्ट आप लिंक पर क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ सकते हो। तो दोस्तों यहाँ आने के बाद आप देख सकते हो get your free CIBIL score and report instantly. तो यहाँ पे फ्री में आप अपना CIBIL Score चेक कर सकते हो, किसी प्रकार का कोई भी आपको यहाँ पे पैसा नहीं देना है। और ये पूरी तरीके से ऑफिशियल वेबसाइट है CIBIL Score चेक करने की, ओरिजिनल वेबसाइट है, तो किसी तरह का कोई भी फ्रॉड आपके साथ नहीं होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो bankers and lenders check your CIBIL score before approving your loan. जब भी आप कोई लोन लेते हो, Credit Card के लिए अप्लाई करते हो, ठीक है, या कोई प्रॉपर्टी खरीदते हो, तो जहाँ पे भी आपको इस तरह की चीज़ें होती है तो वहाँ पे क्या होता है कि आपका CIBIL Score चेक किया जाता है। तो यहीं यहाँ पे हम चेक करेंगे कि आप जो भी लोन लेने वाले हो उसके लिए आप एलिजिबल हो या नहीं हो। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो get your free CIBIL score का आपको बटन मिल जाएगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का आएगा, तो आपको नो thanks करना है, आपको मेंबरशिप नहीं लेनी है। नो thanks पर क्लिक करने के बाद ये पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा, ठीक है। तो ये पूरी तरीके से फ्री है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे कुछ आपकी बेसिक डिटेल पूछी जाएगी, तो यहाँ पे जो भी आप इन्फॉर्मेशन दोगे वो यहाँ पे आपको करेक्ट इन्फॉर्मेशन देना है, कुछ भी गलत फिल नहीं करना है। इन्फॉर्मेशन देने के बाद आप यहाँ पे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक करोगे, then आपके पास एक ओटीपी आएगा, जो भी आप रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यहाँ पे दोगे उस पर एक ओटीपी आएगा। वो ओटीपी डालने के बाद कुछ और बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको देनी होगी। Then उसके बाद आप अपना CIBIL Score आपके सामने शो हो जाएगा कि आपका CIBIL Score कितना है। तो दोस्तों CIBIL Score का जो चार्ट होता है वो कुछ इस तरह का होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो पुअर कैटेगरी में जो आ रहा है, जैसे कि 300 से लेके 550 के बीच में अगर आपका CIBIL Score आता है तो इसका मतलब है कि आप किसी भी की कीमत पर आपको लोन नहीं दिया जाएगा या जिस भी Credit Card के लिए अप्लाई कर रहे हो वो आपको नहीं मिलेगा। अगर आपका एवरेज आता है तो एवरेज का मतलब है कि 550 से लेकर के 650 के बीच में अगर आपका CIBIL Score होता है तो इसका मतलब है आप एवरेज कैटेगरी में आते हो। कुछ लोन्स आपको मिल जाएंगे लो अमाउंट की, बट आपको हाई अमाउंट पर लोन आपको नहीं दिया जाएगा या फिर Credit Card की लिमिट आपको हाई नहीं दी जाएगी, ठीक है। अब आता है गुड। गुड का मतलब होता है 650 से 750। अगर इसके बीच में अगर आपका CIBIL Score आता है तो इसका मतलब है कि आपको नॉर्मल से थोड़ा सा ज़्यादा, मतलब कि पचास हज़ार, साठ हज़ार, एक लाख तक की लिमिट तक का Credit Card या फिर लोन आपको इजीली आराम से मिल जाएगा। और एक्सेलेंट अगर आता है 750 से लेकर के 900 के बीच में अगर आता है तो इसका मतलब है कि आप जो भी लोन लेना चाह रहे हैं, जो भी कार्ड बनवाना चाह रहे हैं, वो सब कुछ आपको मिल जाएगा बिना किसी डॉक्यूमेंटेशन के, बिना किसी कुछ के, है ना, ज़्यादा की मतलब कि ज़्यादा की झिकझिकबाजी ज़्यादा नहीं होगी, आपको इजीली बहुत ही आराम से मिल जाएगा, ठीक है, जो भी आप लोन के लिए अप्लाई करेंगे। अब देखो एक चीज़ होता है कि CIBIL Score डाउन और अप कैसे होता है। तो इसमें क्या होगा कि सपोज अगर मानो कि आपके पास कोई Credit Card है, आप जितना भी खर्च कर रहे हो Credit Card से, अगर आप उसकी bill payment time to time payment कर रहे हो, पूरा पेमेंट कर रहे हो, तो आपका Credit Score जो है, CIBIL Score है, ये बढ़ता रहेगा। लेकिन अगर आप पेमेंट टाइम पे नहीं कर रहे हो, कोई आपने लोन ले लिया, आपकी पहली ईएमआई मिस हो जा रही है, है ना, कभी आप लोन टाइम पर नहीं चुका पा रहे हो, तो आपका CIBIL Score डाउन जाता रहेगा, ठीक है। तो जो भी आप लोन लो, जो भी आप Credit Card के बिल्स हैं वगैरह वगैरह, जो वो सबको अगर आप टाइम पे पेमेंट करोगे तो आपका CIBIL Score बढ़ता रहेगा और आप फ्यूचर में जो भी आप कुछ कार्ड बनवाओगे या कोई लोन लोगे तो वो आपको इजीली मिल जाएगा। तो अपनी हर पेमेंट को आपको टाइम पे पे करना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना CIBIL Score चेक कर सकते हो। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इस वेबसाइट का लिंक दे दिया, लिंक पे क्लिक करके आप पूरा चेक कर लेना, ठीक है। और किसी तरह का कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। साथ में अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लेना, ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो आपको देखने को मिलती रहे। तो मैं मिलता हूँ एक नए वीडियो में, तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।